जय हिंद दोस्तों, मैं विपिन कुमार आपका अपने YouTube channel web study point में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि हमने आपको Mensuration यानी क्षेत्रमिति के टोटल जितने भी फॉर्मूले इंपॉर्टेंट फॉर्मूले थे आपको लिखा दिए हैं। मैं उम्मीद करता हूं आपने वे सभी फॉर्मूले याद किए होंगे और उनको अलग एक अपनी कॉपी में आपने लिखे होंगे। ठीक है दोस्तों, तो आज हम आपको क्वेश्चन कराएंगे क्षेत्रमिति के। ठीक है जी, आगे वीडियो को बढ़ाने से पहले मैं आपसे एक अनुरोध करना चाहता हूं कि आप हमारे वेब स्टडी POINT चैनल को <clears throat> like करें, शेयर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं और हमारा जो चैनल है वेब स्टडी POINT इसको सब्सक्राइब करें। ठीक है दोस्तों, चलो जी फिर आज हम आपको क्या पढ़ाएंगे, क्षेत्रमिति। क्षेत्रमिति में हम आज क्वेश्चन स्टार्ट कराएंगे। ठीक है दोस्तों, तो देखो क्वेश्चन हमारे <clears throat> तो दोस्तों Mensuration में यानी क्षेत्रमिति में हम इस तरीके के क्वेश्चन पढ़ेंगे। ठीक है जी, ये क्वेश्चन कराने से पहले एक चीज़ आप समझ लो। देखो आपने समकोण त्रिभुज तो पढ़ा होगा, मैंने पढ़ाया था समकोण त्रिभुज। जैसे समकोण त्रिभुज ये होता है हमारा, ठीक है जी, ये मैंने समकोण त्रिभुज मान लिया, यानी कि ये ए, ये बी और ये सी, ये समकोण में हमेशा कितना 90 डिग्री का एंगल होता है। ठीक है जी, तो जो इनकी भुजा है ना, इनके नाम याद रखो। ये क्या होता है हमारा आधार यानी बेस, ये आधार हो गया यानी कि बी से बेस हो गया, ये हो गया हमारा लंब, ठीक है जी, ये हमारा हो गया लंब यानी परपेंडिकुलर। ठीक है जी, ये हो गया हमारा कर्ण, ये हो गया हमारा हाइपोटेनस। ठीक है जी, तो आपको ये याद रखना है, ये लंब होता है, ये आधार होता है, ये कर्ण होता है। ठीक है दोस्तों, तो देखो जी अब आगे क्वेश्चन पे आते हैं, हम क्वेश्चन को सोल्व करते हैं जी। अब देखो जी क्या क्या दिया हुआ है। यदि एक त्रिभुज की भुजाएं एक बटे दो अनुपात एक बटे तीन अनुपात एक बटे चार के अनुपात में है, यदि त्रिभुज का परिमाप त्रिभुज का परिमाप बावन सेंटीमीटर हो तो सबसे छोटी भुजा कितनी लंबी होगी? चौबीस सेंटीमीटर, अट्ठारह सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर या नौ सेंटीमीटर। ठीक है जी, ये हमको निकालना। तो देखो क्या दिया हुआ है, हमें दिया है भुजाओं का अनुपात। भुजाएं का अनुपात क्या क्या दे रखा है हमारा, ये भुजा एक बटे दो अनुपात एक बटे तीन अनुपात एक बटे चार। ठीक है जी, यहाँ से हम क्या करेंगे, ये रेशो हटाएंगे। ठीक है जी, मतलब जो ये बटे फ्रैक्शन वाली वैल्यूज को सिंपल बनाएंगे। तो क्या करेंगे हम दो तीन और चार का क्या ले लेंगे, एलसीएम कितना होता है बारह, और इसमें बारह की क्या करा देंगे गुना। ठीक है जी, अब इसको सोल्व करके जो आएगा उसको हम मान लेंगे भुजाएं, यानी कि बारह की जब इसमें हम गुना इसके अंदर कराएंगे तो कितना हो जाएगा, यानी कि बारह बटे दो यही तो होएगा, दो से इसको भाग कर देंगे तो कितना आ जाएगा हमारा छः अनुपात। ठीक है जी, फिर ऐसे इसी में चार अनुपात तीन। ठीक है, तो भुजाओं का अनुपात ये बन जाएगा हमारा छः अनुपात चार अनुपात तीन। ठीक है दोस्तों, तो हमें क्या निकालना और दिया हुआ क्या है, त्रिभुज का परिमाप। त्रिभुज का परिमाप क्या होता है मैंने आपको बताया था। जैसे कोई त्रिभुज बना लिया, मैं ये बनाया त्रिभुज ए बी और सी, तो त्रिभुज का परिमाप क्या होगा, त्रिभुज का परिमाप होता है तीनों भुजाओं का योग, यानी कि A B plus B C plus C A. ठीक है जी, इस तरीके से हम त्रिभुज का परिमाप निकाल लेते हैं किसी भी त्रिभुज का। तो देखो अब ये ये भुजाएं दी है, यानी कि अनुपात में मान लिया हमने, ये होगी हमारी एक भुजा छः एक्स, एक होगी चार एक्स, एक होगी हमारी तीन एक्स। ठीक है जी, तीनों भुजाएं हमारी छः एक्स, चार एक्स और तीन एक्स। परिमाप हमको निकालना है, नहीं सॉरी, परिमाप हमें दिया हुआ है बावन सेंटीमीटर और सबसे छोटी भुजा की लंबाई हमें निकालनी है। तो परिमाप कितना दिया है, बावन सेंटीमीटर, ये हो गया हमारा बावन सेंटीमीटर। तो A B C, A B, B C और सी ए, ये यानी तीनों को अगर हम ऐड कर देंगे तो परिमाप आ जाएगा, यानी कि ये हमारी ए बी, ये बी सी, ये सी ए, यानी कि ये हो जाएगी हमारे सिक्स एक्स प्लस के फोर एक्स प्लस के थ्री एक्स। ठीक है जी, ये सबको ऐड कर लिया तो कितना हो गया हमारा छः और चार दस और तीन तेरह, यानी कि तेरह एक्स is equal to बावन। यहाँ से हम क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे, यानी कि एक्स बराबर हो जाएगा हमारा बावन बटे तेरह, तेरह चौका बावन, यानी कि एक्स बराबर कितना आ गया हमारा, एक्स बराबर आ गया चार। ठीक है जी, एक्स बराबर कितना आ गया चार। तो हमें निकालनी क्या थी, त्रिभुज की सबसे छोटी भुजा की लंबाई। तो अब देखो इसमें सबसे छोटी भुजा कौन सी है, तीन एक्स, ये तो सबसे छोटी है। तो इसके यहाँ पे तीन गुना यहाँ पे लिख देता हूँ छोटी भुजा बराबर तीन एक्स। एक्स के स्थान पे क्या रखेंगे, क्योंकि एक्स की वैल्यू कितनी आई है हमारी चार, ये होगी चार। तो इन दोनों की गुना करा दो, कितने चार तिया बारह, और सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर। तो त्रिभुज की सबसे छोटी भुजा कितनी हो जाएगी, बारह सेंटीमीटर। यही हमारा आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, आगे देखो नेक्स्ट। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल ग्यारह सौ छिहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर है और आधार और संबंधित ऊंचाई यानी आधार और ऊंचाई का अनुपात तीन अनुपात चार है, तो त्रिभुज की ऊंचाई का अनुपात, तो त्रिभुज की ऊंचाई का अनुपात तीन अनुपात चार है। सॉरी दोस्तों, ये दो बार लिखी गई हमारी जो लाइन है, त्रिभुज की ऊंचाई और अनुपात तीन अनुपात चार है, तो त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। ये जो लाइन है हमारी ये दो दो बार लिखी गई है। ठीक है जी, इसको ऐसे देख लो। अब देखो तो दोस्तों ये हमने दो, ये दो दो बार लिखे गया था गलती से, ठीक है जी। क्वेश्चन है, यदि किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल ग्यारह सौ छिहत्तर सेंटीमीटर है और आधार और ऊंचाई, जो आधार और संबंधित ऊंचाई का अनुपात तीन अनुपात चार है, तो त्रिभुज की ऊंचाई क्या होगी? ये हमारा क्वेश्चन है और ऑप्शन है बयालीस सेंटीमीटर, बावन सेंटीमीटर, चौवन सेंटीमीटर और छप्पन सेंटीमीटर, ठीक है जी। ये हमारे ऑप्शन है। तो बताओ इसका क्या आंसर आएगा। देखो जी कैसे करेंगे इसके तरीके क्वेश्चन को, जो जो दिया है उसको देखो। सबसे पहले किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल दे दिया ग्यारह सौ छिहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है जी? त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है हमारा एक बटे दो गुना आधार गुना ऊंचाई, ठीक है जी। ये हमारा फॉर्मूला होता है त्रिभुज के क्षेत्रफल का, ठीक है। और आगे क्या दिया है हमारा आधार, यानी कि दिया है आधार और ऊंचाई का अनुपात दिया है तीन अनुपात चार। तो हमें त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात करनी है। मान लेंगे हम आधार माना माना जो बेस यानी कि आधार है वो तीन एक्स मान लिया, हाइट यानी कि ऊंचाई मान ली हमने चार एक्स, ठीक है जी। अब क्वेश्चन करो जी, क्वेश्चन के अनुसार जो त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना दिया है ग्यारह सौ छिहत्तर बराबर एक बटे दो, आधार कितना है हमारा बेस यानी कि थ्री एक्स गुना ऊंचाई कितनी है फोर एक्स, ठीक है जी। यहाँ से आप क्या करेंगे, इक्वेशन को सोल्व करके एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है जी। देखो ये कितना हो जाएगा तीन एक्स और चार एक्स दोनों के गुना, यानी कि इन दोनों की गुना करा लेंगे तो कितना हो जाएगा बारह एक्स स्क्वायर, क्योंकि एक्स के साथ एक्स की गुना कराएंगे तो दो बार हो जाती है यानी कि एक्स स्क्वायर, ठीक है जी। और ये दो यहाँ पे बटे में है तो ये कहाँ चला जाएगा इसके गुना में, तो ये आ गया हमारा दो इसके गुना में, ठीक है जी। अब इसको काट लो जितना कटता है। देखो बारह कम बारह, बारह निम्मा कितने हो गए भाई ग्यारह में चलने के नहीं एक सौ सत्रह, बारह निम्मा एक सौ आठ, एक सौ सत्रह में से एक सौ आठ गए कितने बच गए नौ, यानी कि हो गए छियानवे, तो बारह अट्ठे छियानवे, ठीक है जी। तो ये हो गया यानी हमारा एक्स स्क्वायर बराबर दो गुना अट्ठानवे। अब इन दोनों के गुना दो अट्ठे सोलह, दो निम अट्ठारह, अट्ठारह एक उन्नीस, कितना हो गया वन नाइन सिक्स, यानी कि एक्स स्क्वायर बराबर हो गया एक सौ छियानवे। अब एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ छियानवे, हमें यहाँ से क्या निकालना है, एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो क्या करेंगे, दोनों तरफों का अंडर रूट ले लेंगे। भाई अंडर रूट इसका लिया और अंडर रूट इसका लिया, तो ये स्क्वायर से अंडर रूट कट जाएगा और एक सौ छियानवे कितने का स्क्वायर होता है चौदह का, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा चौदह। तो x बराबर कितना आ गया हमारा चौदह। हमें निकालना क्या था, त्रिभुज की ऊंचाई। हमने त्रिभुज की ऊंचाई मानी कितनी है चार एक्स, तो यानी कि x के स्थान पे तो क्या रख देंगे चार, यानी कि जो चौदह, ठीक है जी। यानी कि ऊंचाई कितनी आ जाएगी अब हमारी चार गुना चौदह, यानी कि h बराबर चौदह चौका छप्पन।
सेंटीमीटर। ठीक है जी, तो जो त्रिभुज की जो ऊंचाई है वो कितनी हो जाएगी हमारी, छप्पन सेंटीमीटर। ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है जी, इस तरीके के क्वेश्चन को हम ऐसे कर सकते हैं। ठीक है, फॉर्मूले से बिल्कुल इजीली। ठीक है, नेक्स्ट अब आता है हमारा अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट देखो अब तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर तीन। किसी त्रिभुज का आधार पंद्रह सेंटीमीटर है, किसी त्रिभुज का आधार पंद्रह सेंटीमीटर है और ऊंचाई बारह सेंटीमीटर है। एक अन्य त्रिभुज की ऊंचाई, एक अन्य त्रिभुज की ऊंचाई जिसका क्षेत्रफल इस त्रिभुज के क्षेत्रफल का दोगुना है और आधार बीस सेंटीमीटर है, निम्न है, यानी कि इनमें से कौन सी है। ठीक है जी, ये हमारा क्वेश्चन है। हमें क्या निकालनी, दो त्रिभुज है, एक के एक त्रिभुज का आधार ऊंचाई दे रखी है तो दूसरे की हमें ऊंचाई निकालनी है और उसके जो क्षेत्रफल में भी हमारा एक संबंध दिया हुआ है। देखो कैसे करेंगे। किसी त्रिभुज यानी कि पहले त्रिभुज का आधार मान लिया हमने, ये पहला हो गया हमारा पहला त्रिभुज। ठीक है जी, पहले त्रिभुज का जो आधार हो गया हमारा यानी कि बी आधार यानी base is equal to fifteen centimetre. ठीक है, और ऊंचाई यानी कि हाइट बारह सेंटीमीटर। ठीक है भाइयों, और एक अन्य त्रिभुज की ऊंचाई हमें निकालनी है जिसका क्षेत्रफल त्रिभुज के आधार, त्रिभुज के क्षेत्रफल का दो गुना और आधार का क्षेत्रफल बीस, बीस सेंटीमीटर है। जो दूसरा, जो दूसरा त्रिभुज है उसका जो आधार दिया है कितना है, यानी कि बेस, ये बी वन कर लो, ये बी टू कर लो, ये एच वन। ठीक है जी, ये दिया है हमारा बीस सेंटीमीटर, तो हमें एच टू की वैल्यू निकालनी है। ये हमारा क्वेश्चन है। ठीक है दोस्तों, तो देखो जी कैसे करेंगे। जो प्रश्न के अनुसार क्या है, जिसका क्षेत्रफल इस त्रिभुज के क्षेत्रफल का दो गुना है, यानी कि दो गुना है एक बटे दो। भाई त्रिभुज का पहले यहाँ पे देखो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल यानी कि एरिया क्या होता है, एक बटे दो गुना आधार गुना ऊंचाई। ठीक है जी, यही तो होता है, यानी कि एक बटे दो बेस इंटू हाइट, ये होता है हमारा ए का फॉर्मूला यानी कि त्रिभुज का एरिया, ये हमने आपको बताया था। तो देखो दो, दो गुना है दूसरे त्रिभुज का एक बटे दो आधार, आधार कितना है हमारा पहले वाले का पंद्रह, ठीक है जी, गुना ऊंचाई कितनी है बारह सेंटीमीटर, बराबर एक बटे दो गुना आधार कितना दिया है, यहाँ पे देख लो आधार कितना है दूसरे का बीस सेंटीमीटर, और हमें एच टू की वैल्यू निकालनी है। ठीक है जी, ये हमारी इक्वेशन बन गई। अब यहाँ से क्या करेंगे हम, एच टू की वैल्यू निकालेंगे। कैसे निकाल लेंगे जी, अब देख लो जो कटता है उसको काट दो, एक बटे दो इधर भी है, एक बटे दो इधर भी है, कैंसिल हो जाएगा। ये पाँच से तीन बार चले जाएगा, पाँच तिया पंद्रह, और ये भी पाँच से कितनी बार, चार बार, पाँच चौक बीस। आगे देखो और भी कुछ कटता है कि चार एकम चार और चार तिया बारह। ठीक है, तो एच टू बराबर क्या हो गया, एक तो दो बज गया गुना तीन और एक ये वाला तीन। ठीक है जी, तो ये कितना हो गया, दो तिया छः, छत्तिया अट्ठारह, तो अट्ठारह सेंटीमीटर हो जाएगी दूसरे त्रिभुज की ऊंचाई। यही हमारा क्या हो गया आंसर। ठीक है दोस्तों, देख लो जो संबंध ये वाला जो संबंध है ये सम, ये समझ लो। देखो कहा है एक अन्य त्रिभुज की ऊंचाई हमको निकालनी है जिसका क्षेत्रफल इस त्रिभुज के क्षेत्रफल का दो गुना है। ठीक है जी, तो हमने ये हो गया दुगुना के लिए दो गुना एक बटे दो गुना आधार गुना ऊंचाई बराबर एक बटे दो आधार गुना ऊंचाई। यहाँ से हमने सोल्व किया और एच टू की वैल्यू कितनी आई, अट्ठारह सेंटीमीटर। यह हो गया हमारा आंसर। अब आते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट पर। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल दो सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर है, उसकी भुजा तीन अनुपात चार अनुपात पाँच के अनुपात में है, तो इस त्रिभुज का परिमाप क्या होगा। ठीक है जी, अभी मैंने परिमाप वाला क्वेश्चन आपको पीछे कराया था। तो त्रिभुज का परिमाप क्या होता है, तीनों भुजाओं का योग। ठीक है दोस्तों, याद रखना त्रिभुज का परिमाप क्या होता है, तीनों भुजाओं का योग। इस फॉर्मूला का हम प्रयोग करके यहाँ पे त्रिभुज का परिमाप निकालेंगे। तो सबसे पहले जो दिया हुआ है क्या क्या दे रखा है, त्रिभुज का एरिया, यानी कि एरिया दिया है हमारा दो सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर दिया है। उसके बाद उसकी भुजाएं दे दी। अब देखो भुजाएं तीन चार और पाँच, यानी कि ये जो भुजाएं दे रखी है ये एक समकोण त्रिभुज की भुजा दी हुई है। अब देख लो ये ए हो गया, ये बी हो गया, और ये हो गया सी, और ये हो गया हमारा 90 डिग्री का एंगल, समकोण यही तो होता है। मान लिया मैं अगर जो लंब मानता हूँ मैं तीन, यानी कि तीन एक्स, और जी ये मानता हूँ हमारा यानी कि जो आधार है चार एक्स, तो जो ए सी होगा यानी कर्ण हमेशा कितना आएगा पाँच एक्स। ठीक है दोस्तों, क्योंकि जो कर्ण एक फॉर्मूला होता है हमारा क्या, जो कर्ण बराबर कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है हमारा लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। अगर संख्या है जो त्रिभुज की जो भुजाएं है वो इस फॉर्मूले में रखकर ये संतुष्ट हो जाती है तो वो हमेशा त्रिभुज क्या होगा, समकोण त्रिभुज होगा। देख लो रखकर भाई ये कितना कर्ण यानी कि पाँच एक्स, ये हो गया हमारा पाँच एक्स का स्क्वायर लंब कितना माना है तीन एक्स, यानी कि तीन एक्स का स्क्वायर प्लस आधार कितना माना है चार एक्स का स्क्वायर। ठीक है जी, अब स्क्वायर का मतलब होता है उसकी दो बार गुना, यानी कि पाँच एक्स की और पाँच एक्स में गुना कितने कराएंगे तो कितना पच्चीस एक्स स्क्वायर बराबर ऐसे यहाँ पे हो जाएगा नौ एक्स स्क्वायर प्लस चार चौक सोलह एक्स स्क्वायर, नौ एक्स नौ एक्स स्क्वायर और सोलह एक्स स्क्वायर कितना पच्चीस एक्स स्क्वायर, और इधर भी कितना है पच्चीस एक्स स्क्वायर, तो दोनों इक्वल आ रही है। तो हमें पता लग गया कि ये जो ये जो भुजाएं दी हुई है ये क्या है, हमारी समकोण त्रिभुज की भुजाएं दे रखी है, यानी कि हमेशा इन भुजाओं से कैसा त्रिभुज बनेगा, समकोण त्रिभुज बनेगा। ठीक है दोस्तों, तो अब देखो जी कैसे करेंगे हम। हमें पता है त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटे दो त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो आधार गुना ऊंचाई। ठीक है दोस्तों, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना दिया है दो सौ सोलह बराबर एक बटे दो, आधार कितना है हमारा चार एक्स गुना चार एक्स गुना ऊंचाई कितनी है हमारी तीन एक्स गुना तीन एक्स। ठीक है जी, अब यहाँ से क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे। दो से ये कर जाएगा दो बार, यानी कि दो सौ सोलह बराबर दो तीन छः, छः एक्स स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ छः से कट जाएगा कितना, छत, ये देखो कितने बार कटेगा यहाँ से, छत्तीस अट्ठारह, और उसके बाद कितने बच गए यहाँ पर तीन, छत्तीस हो गया, छः चंग छत्तीस एक्स स्क्वायर, यानी कि एक्स ये हो जाएगा हमारा, देख लो एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा हमारा छत्तीस। यहाँ से एक्स की वैल्यू कर निकालेंगे, यानी दोनों पक्षों का क्या कर देंगे अंडर रूट। तो ये जब अंडर रूट किया तो स्क्वायर से क्या हट जाएगा हमारा, ये कट जाएगा वर्गमूल, यानी कि ये x बराबर, और ये कितने छत्तीस किसका स्क्वायर होता है, छत्तीस किसकी वैल्यू, यानी कि छः गुणा छः छत्तीस होता है, यानी कि x ये होता है हमारा छः का स्क्वायर कितना होता है छत्तीस, तो x बराबर यहाँ से कितना आ जाएगा हमारा छः। ठीक है जी, x की वैल्यू कितनी आ गई हमारी छः। लेकिन हमको निकालना क्या था, त्रिभुज का परिमाप निकालना है। परिमाप क्या होता है, त्रिभुज का परिमाप तीनों भुजाओं का योग। यहाँ पे लिख दे रहा हूँ मैं, त्रिभुज का परिमाप बराबर तीनों भुजाओं का योग, यानी कि A B plus B C plus C A. A B कितना है हमारा तीन एक्स, बी सी कितना है हमारा चार एक्स, सी ए हमारा पाँच एक्स। सबको जोड़ लो कितना, तीन एक्स चार एक्स कितना हो गया हमारा सात एक्स, सात और पाँच बारह, तो टोटल कितना हो गया हमारे बारह एक्स। ठीक है जी, अब देख लो बारह गुना एक्स की वैल्यू कितनी आई है हमारी छः, एक्स की वैल्यू कितनी आई है छः, तो एक्स के स्थान पे आ जाएगा छः। अब इन दोनों की हम मल्टीप्लाई करा देंगे तो वार्षिक बहत्तर सेंटीमीटर।
ठीक है जी, ये हो जाएगा आंसर। तो हमारा त्रिभुज का जो परिमाप आया कितना है, बहत्तर सेंटीमीटर। ठीक है जी, इस तरीके ऐसे क्वेश्चन को हम इस तरीके से कर सकते हैं। ये आपको मैंने समझाने के लिए बताया था, इसकी हमें क्वेश्चन में आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, ये इसको अलग से समझाने के लिए आपको बताया था। इस फॉर्मूले को आप लिख लेना अच्छे से और याद कर लेना, जो इसका सोल्यूशन है ये बस छोटा सा। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये देखो यहाँ से स्क्रीन में दिख नहीं रहा होगा, मैं एक बार आपको दोबारा बता देता हूँ। त्रिभुज का परिमाप क्या होता है, तीनों भुजाओं का योगफल, यानी कि ए बी, बी सी और सी ए। ए बी की वैल्यू कितनी है तीन एक्स, बी सी की वैल्यू चार एक्स और सी ए की वैल्यू पाँच एक्स। इन यानी कि भाई प्लस है तो सबको जोड़ देंगे, तीन एक्स, चार एक्स, पाँच एक्स, सबको जोड़ा कितना आ गया बारह एक्स। ठीक है जी, बारह एक्स आ गया हमारा। हमने अभी एक्स की वैल्यू निकाली, एक्स बराबर कितना है हमारा छः, तो एक्स के स्थान पर रख दिया हमने छः, तो ये कितना होगा बारह गुना छः यानी कि बारह छिक बहत्तर सेंटीमीटर, यही हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, किसी समकोण त्रिभुज की समकोण बनाने वाली भुजाएं पाँच अनुपात बारह के अनुपात में है। यदि त्रिभुज का क्षेत्रफल दो सौ सत्तर सेंटीमीटर है तो कर्ण की लंबाई क्या होगी। ठीक है जी, कर्ण की लंबाई पूछी है, तो जब कर्ण की लंबाई पूछेंगे तो हमें पता लगे, हमें पता है कि हमेशा क्या बनेगा समकोण त्रिभुज। और ये क्वेश्चन में भी दिया हुआ है कि एक समकोण त्रिभुज, ये हो गया हमारा ए, ये हो गया हमारा बी, ये हो गया सी, यानी कि ये क्या होता है हमारा आधार, ये होता है हमारा लंब, ये होता है हमारा कर्ण। ठीक है जी, इसमें क्वेश्चन में दिया है जो समकोण बनाने वाली भुजा है, यानी समकोण लंब और आधार मिल गई तो समकोण बनाते हैं, यानी कि जहाँ पे 90 डिग्री का एंगल मिलता बनता है वहीं से हमारा ये समकोण त्रिभुज होता है। ठीक है जी, यानी कि इसकी वैल्यू हो दी है पाँच एक्स, ये हो गई हमारी बारह एक्स। ठीक है जी, हमें निकालने क्या है, हमें निकालना है कर्ण। हमें क्या निकालना है, कर्ण। अब एक चीज़ और बताओ, मैंने आपसे क्या बताया था, हमने बताया था कि कर्ण का फॉर्मूला क्या होता है। देखो मैं इसको आपको शॉर्ट बता रहा हूँ कैसे करेंगे। कर्ण का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, कर्ण बराबर यानी कि ए सी बराबर क्या हो जाएगा, ए सी का ए सी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। ये हमको निकालना है, यानी कि ये कितना होगा, ए बी यानी कि पाँच एक्स का square plus B C, B C कितना हो गया यानी कि बारह एक्स का स्क्वायर। इसको निकाल लेंगे, पाँच पंजे पच्चीस एक्स स्क्वायर प्लस बारह का वर्ग कितना होता है यानी कि एक सौ चौवालीस एक्स स्क्वायर। इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना one sixty nine x square, ये हो जाएगा हमारा ए सी का स्क्वायर। अब भैया दोनों का क्या कर देंगे, अंडर रूट ले लेंगे क्योंकि स्क्वायर है, जब अंडर रूट लेंगे तो स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा, यानी कि ए सी बराबर आ जाएगा हमारा एक सौ उनहत्तर। कितना, यानी कि तेरह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ उनहत्तर, यानी कि ये तेरह गुना तेरह है तो ये आ जाएगा हमारा तेरह। तो ए सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी तेरह एक्स। तो ये कितना आ गया हमारा तेरह एक्स। ये क्या है हमारा कर्ण। अब देखो जी तेरह एक्स आ गया हमारा कर्ण। अब ऑप्शन देख लो, ऑप्शन में जो भी तेरह का मल्टीपल होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखो तेरह के पहाड़े में उनतालीस आता है, बिल्कुल आता है, यानी तेरह ती उनतालीस हो गया। तेरह के पहाड़े में बयालीस नहीं आता तो ये भी इसका मल्टीपल नहीं है, पैंतालीस भी इसका मल्टीपल नहीं है और इक्यावन भी इसका मल्टीपल नहीं है। बचा क्या, ऑप्शन ए। तो option A is the right answer हो जाएगा। यदि हमें ऑप्शन से करना है इतने करके हम इसको इस तरीके से कर सकते थे। और जो दूसरा तरीका है फिर वो त्रिभुज का मतलब क्षेत्रफल उस तरीके से हम इसको निकाल सकते थे। देखो दूसरा तरीका कैसे कर सकते हैं। अब दिया है त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना दे रखा है दो सौ सत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है एक बटे दो गुना आधार गुना ऊंचाई, ठीक है जी। एक बटे दो ऐसे रखा, आधार कितना है हमारा बारह एक्स स्क्वायर एक्स गुना ऊंचाई कितनी है पाँच एक्स, ये दो सौ सत्तर ऐसी। अब ये कट जाएगा छः, यानी कि दो छः का बारह, यानी कि अरे ये हो जाएगा हमारा छः पंजे तीस एक्स स्क्वायर, और ये दो सौ सत्तर, एक जीरो से एक जीरो, तीन नम सत्ताईस, यानी कि आ गया हमारा एक्स स्क्वायर बराबर नौ। यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी तीन, ठीक है जी। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई तीन। हमें निकालना क्या था, कर्ण की लंबाई निकालनी थी। हमारा कर्ण आया कितना है तेरह एक्स, यानी कर्ण है कितना हमारा जो हमने कर्ण निकाला है तेरह एक्स भाई तेरह, और एक्स की वैल्यू कितनी आई है तीन गुना तीन, यानी कि तेरह तीन उनतालीस सेंटीमीटर। यह आप इस तरीके से भी निकाल सकते थे, लेकिन जब हमें इस तरीके से ही हमारा आंसर आ जा रहा है तो इतना करने की तो हमें आवश्यकता ही नहीं थी। तो हम मतलब जो ऑप्शन पहले जैसे क्वेश्चन कर रहे हैं तो जो हमारा इस तरीके के मल्टीपल वाले क्वेश्चन जो आते हैं ना, जैसे किसी के गुणांक के आगे जैसे एक्स के गुणांक तेरह, तो उस तरीके के क्वेश्चन को हम पहले ऑप्शन देख लेते हैं एक बार, तो उससे हमें थोड़ा ईजी पड़ जाएगा, ये इतना करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन को हम दोनों तरीके से कर सकते थे। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखने में बहुत छोटा लग रहा होगा आपको, लेकिन जो इसकी कैलकुलेशन है वो ठीक ठाक कैलकुलेशन दी हुई है। ठीक है जी, तो देखो कैसे करेंगे इसको। उस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा जिसका परिमाप बत्तीस सेंटीमीटर है और एक भुजा ग्यारह सेंटीमीटर है तथा शेष दो भुजाओं का अंतर पाँच सेंटीमीटर है। देखो जी कैसे करेंगे, जो क्या क्या दिया हुआ है, त्रिभुज का परिमाप दे दिया, परिमाप कितना है बत्तीस सेंटीमीटर। किसी त्रिभुज का परिमाप कितना होता है, परिमाप होता है त्रिभुज के तीनों भुजाओं का योगफल। मान लिया हमने त्रिभुज है हमारा, ये त्रिभुज है जी, ठीक है जी, ए बी ए बी और सी। तो परिमाप कितना होगा, परिमाप परिमाप हो जाएगा हमारा त्रिभुज की तीनों भुजाओं का योग, यानी कि A B plus B C plus C A. परिमाप दिया कितना है, बत्तीस, ठीक है जी। और एक भुजा मान लिया हमने, एक भुजा यानी कि ए बी की वैल्यू ग्यारह है, तो ये ग्यारह प्लस बी सी प्लस के सी ए, ठीक है जी। अब मैं यहाँ से B C plus C A की वैल्यू निकालूँ तो कितना हो जाएगा, बत्तीस माइनस ग्यारह, यहाँ से कितना, दो में से एक एक, दो में से एक यानी दो, कितना हो गया ये हमारा, कितना हो जाएगा, देखो भाई घटाएंगे तो ये यानी कि एक और दो यानी कि इक्कीस, ये तो बैठेगा हमारा, ये आ जाएगा हमारा यानी कि B plus B B C plus C A बराबर इक्कीस, यानी कि B C plus C A बराबर हो गया हमारा इक्कीस सेंटीमीटर। और आगे का शेष दो भुजाओं का अंतर कितना है, पाँच सेंटीमीटर, यानी कि जो शेष कौन कौन सी दो भुजा है, बी सी और सी ए का जो अंतर है, बी सी माइनस अंतर को, यानी कि अंतर क्या होता है घटाना, यानी कि सी ए जो उनका जो अंतर है वो कितना है, पाँच, ठीक है जी। तो अब यहाँ से हम क्या करेंगे, ये दो इक्वेशन बन गई हमारे, equation number first, equation number second. यहाँ से दोनों को सोल्व करेंगे और आंसर इनका मान निकाल लेंगे। देखो जी सोल्व करने का तरीका क्या है, इसको कैसे करेंगे, जैसे हमारा ये B C B C plus C A है और B C minus C A है। सबसे पहले हम जो पहले वाला होता है उसकी वैल्यू निकालते हैं, यानी कि बी सी। बी सी की वैल्यू कैसे निकालेंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे, यानी कि इक्कीस प्लस पाँच और इसको दो से भाग कर देंगे, यानी कितना हो गया छब्बीस बटे दो यानी कि तेरह, यानी कि बी सी की वैल्यू कितनी आ गई तेरह। उसी प्रकार अब जब हम सी ए निकालेंगे यानी दूसरे वाला नंबर, तो क्या करेंगे इक्कीस माइनस पाँच इस बार घटा देंगे और दो से भाग यानी सोलह, सोलह बटे दो कितना आ गया हमारा आठ, ठीक है। यानी हमारी जो तीनों भुजाएं उनका वैल्यू आ गई, यानी ए बी बराबर आ गया ग्यारह, बी सी बराबर आ गया हमारा तेरह और सी ए बराबर आ गया हमारा आठ। अब हमें क्या निकालना है, किसी त्रिभुज का क्या निकालना है, क्षेत्रफल। मैंने आपको फॉर्मूला लिखाया था, जो कोई मतलब फॉर्मूला लिखा दिया था कि जब त्रिभुज की तीनों भुजाएं दी है तो उसका फॉर्मूला क्या था, क्या फॉर्मूला था हमारा त्रिभुज का एरिया का, जब भुजाएं दी हो, under root S, S minus A, S minus B, S minus C, ये वाला तो फॉर्मूला था हमारा, इसी से निकालेंगे। अब देखो एस क्या था, एस था हमारा यानी कि तीनों भुजाओं का योग, ये तो था यानी कि A plus B plus C बटे दो, ये तो था हमारा एस, यानी कि ए क्या है हमारा ए बी, बी क्या है बी सी और सी क्या है सी ए, यानी कि ग्यारह प्लस तेरह प्लस आठ बटे दो, ये हमारा एस आ जाएगा। यानी एस हो कितना गया हमारा, इसको ऐड कर लो भैया, कितना ग्यारह और तेरह कितना हो गया चौबीस, चौबीस और आठ बत्तीस, बत्तीस बटे दो, इससे इसको भाग कर देंगे कितना आ गया सोलह, यानी कि एस बराबर कितना आ जाएगा हमारा सोलह सेंटीमीटर, ये है। अब देखो इसमें वैल्यू पुट कर दो, ये पुट करेंगे, एस कितना है हमारा सोलह सोलह माइनस ए कितना है हमारा ग्यारह इंटू सोलह माइनस बी कितना है हमारा तेरह, तेरह इंटू सोलह माइनस सी कितना है हमारा आठ, ये हो गया हमारा आठ। ठीक है दोस्तों, अब ये अंडर रूट, अब देखो सोलह तो ऐसी, ग्यारह में से नहीं सोलह में से ग्यारह गए तो कितने पाँच गुना यहाँ पे कितने सोलह में से तेरह गए कितने दो गुना आठ में से आठ गए आठ। ठीक है जी, अब ये हो गया। अब इसको अंडर रूट से बाहर निकालना है। अब देखो जी सोलह बाहर आएगा तो ये यानी कितना हो जाएगा हमारा चार। अब अंदर कितना बच गया, अब देखो अंदर बच गया हमारा पाँच गुना दो गुना आठ को क्या लिख सकते हैं हम दो गुना चार, इसको ऐसी तो लिख सकते हैं हम आठ को, आठ को लिख सकते हैं हम दो गुना चार। ठीक है जी, तो अब देखो जी यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये चार तो ऐसे ही रहा, अब यहाँ से दो, ये दो बार आया हुआ है तो एक बार दो ये आ जाएगा और चार का अब बाहर जो आएगा वो दो आ जाएगा, अं-, अंदर क्या बचेगा हमारा पाँच, ये कितना हो जाएगा दो दूनी चार दूनी, नहीं, दो दूनी चार और चार चौक सोलह, सोलह रूट पाँच सेंटीमीटर। ठीक है जी, अब देखो ऑप्शन, ऑप्शन में क्या क्या दे रखा है हमारा, ऑप्शन में है कोई ऐसा मिलता है? ऑप्शन हमारा आठ अंडर रूट तीस है, पाँच अंडर रूट पैंतीस और छः रूट तीस और आठ रूट दो है। अब देखो जी इस तरीके का तो हमारा कोई आंसर नहीं है। अब ऐसा नहीं है तो कुछ और देख लो आगे, इस, ये किसी मतलब दूसरे रूम में दिया हो इसको हम। दोस्तों देखो ये आंसर क्यों मैच नहीं खा रहा, हमने क्या कर दिया यहाँ पे गलती होगी, यहाँ सोलह माइनस तेरह हमारे दो थोड़ी बचेंगे, कितने बचेंगे हमारे तीन, यानी कि जब ये आ जाएगा हमारा तीन तो ये यहाँ से आगे का हमारा सारा ही गलती हो जाएगा। तो देखो यहाँ से देख लो एक बार वो ढंग से, ठीक है जी, ये हो जाएगा हमारा। अब इसको बाहर निकालो क्या, यहाँ से सोलह से जब सोलह को बाहर निकालेंगे कितना आ जाएगा चार। अब ये कितना हो गया पाँच गुना तीन, इसको लिख सकते हैं हम दो गुना चार। ठीक है जी, अब देखो जी ये चार ऐसी, जब चार को अंडर रूट से बाहर लाएंगे कितना बचे आ जाएगा हमारा दो, अंदर क्या बच गया हमारा पाँच गुना तीन गुना दो, यानी कि चार दूनी आठ अंडर रूट पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि छेद पर निकलवा रहे थे तो स्क्वायर, ये हमारा हो जाएगा आंसर, यानी कि ऑप्शन कौन सा, option A is the right answer हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये हमने यहाँ पे हमारी गलती हो गई थी, यानी कि सोलह में से जो तेरह जाएंगे तो कितने बचेंगे तीन बचेंगे। उस तरीके से जो हमारी जो कैलकुलेशन होगी थोड़ी गलती हो गई थी, लेकिन अब इस बार ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए ठीक आ जाएगा। ठीक है जी, तो इस क्वेश्चन को हम इस तरीके से कर सकते हैं। अब आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन पेपर में काफ़ी बार आते हैं जी, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन को आप बहुत अच्छे से समझना। दो त्रिभुजों में क्षेत्रफल का अनुपात चार अनुपात तीन है और ऊंचाई का अनुपात तीन अनुपात चार है, तो इनके आधारों का क्षेत्रफल कितना होगा। दो त्रिभुज है, उनके क्षेत्रफल का अनुपात दे दिया, उनकी त्रिज्याओं का अनुपात दे, सॉरी उनकी ऊंचाइयों का अनुपात दे दिया और पूछ लिया है उनके आधारों का अनुपात क्या होगा। ऑप्शन हमारे इस प्रकार है, सोलह अनुपात नौ, नौ अनुपात सोलह, नौ अनुपात बारह, सोलह अनुपात बारह, ये हमारे ऑप्शन है। तो देखो जी ऐसे क्वेश्चन को किस प्रकार से करते हैं हम। मैं बिल्कुल बेसिक से करवा रहा हूँ आपको, जीरो लेवल से बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल फॉर्मूले वाइज ही करवा रहा हूँ। देखो त्रिभुज, त्रिभुज का जो क्षेत्रफल का अनुपात दिया है, हमें पता है दो त्रिभुज हो गए हैं नहीं, उनका जो क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, एक बटे दो गुना आधार यानी कि आधार होता है बेस बी वन गुना ऊंचाई यानी कि एच वन, इनका अनुपात है यानी कि एक बटे दो गुना बी टू दूसरे का और इंटू दूसरे वाले त्रिभुज जो त्रिभुज है उसकी ऊंचाई, और इनके जो आधार जो इनके क्षेत्रफल का अनुपात दिया है कितना दिया है, चार अनुपात तीन। अब जो संख्या एक से है उसको काट दो, एक बटे दो से एक बटे दो कैंसिल हो जाएगी। अब ऊंचाइयों का अनुपात यानी कि हमें दिया है H one upon H two की वैल्यू भी दे रखी है कितनी, चार बटे सॉरी तीन बटे चार, यानी कि जो एच वन है उसकी वैल्यू कितनी है हमारी तीन है और एच टू उसकी वैल्यू कितनी है चार है। ठीक जी, यहाँ से हमको निकालना है B one upon B two की वैल्यू। अब देखो इसकी गुना इसमें हो जाएगी, इसकी गुना इसमें, यानी कि B one upon B two बराबर कितना आ जाएगा हमारा, चार के गुना चार में, यानी कि चार गुना चार और नीचे तीन गुना तीन, यानी कि सोलह और तीन तिया नौ, यानी कि जो आधारों का रेशो आया वो कितना आ जाएगा सोलह अनुपात नौ, यही हमारा आंसर। ठीक है जी, यानी देखो कौन सा ऑप्शन ठीक है, ऑप्शन नंबर एक इज द राइट आंसर. ठीक है दोस्तों, इस प्रकार के क्वेश्चन काफ़ी बार पेपर में आए हुए हैं और तो आप इनको अच्छे से देख लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और आगे फिर हम इस तरीके के एक दो क्वेश्चन और कराएंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, उस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा जिसकी भुजाएं नौ सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर और ग्यारह सेंटीमीटर है। तो देखो ऐसे मतलब जो जब हम मैंने आपको फॉर्मूला लिखाया था, जब किसी त्रिभुज की तीनों भुजाएं दी हो और उसका क्षेत्रफल निकालना हो तो क्या फॉर्मूला था, फॉर्मूला था हमारा त्रिभुज का क्षेत्रफल का, त्रिभुज का क्षेत्रफल यानी area under root S S minus A S minus B, S minus C, जहाँ पे ए बी सी क्या थी हमारी भुजाएं थी, और एस बराबर क्या था A plus B plus C बटे दो। तो यहाँ पे एस की वैल्यू निकाल लेंगे, ए कितना नौ, बी कितना दस और सी कितना है हमारा ग्यारह बटे दो। भाई जोड़ ले कितना दस और ये ग्यारह नौ बीस, यानी कि टोटल कितना हो गया तीस, तीस बटे दो यानी कितना आ गया एस आ गया हमारा पंद्रह सेंटीमीटर। ठीक है जी, एच की वैल्यू निकाल ली। अब हमें तो एरिया निकालना, टोटल एरिया का फॉर्मूला हमारा ये है, यानी कि त्रिभुज का जो एरिया है वो हो जाएगा हमारा एस यानी कि फिफ्टीन और एस माइनस ए पंद्रह माइनस ए, ए कितना है हमारा नौ और पंद्रह माइनस दस, पंद्रह माइनस ग्यारह, यानी कि ये हो गया बी, ये हो गया हमारा सी। अब यहाँ से इसको सोल्व करो और निकाल लो, करो जी सोल्व कैसे करेंगे, पंद्रह ऐसी, पंद्रह में से नौ गए कितने बचेंगे छः गुना पंद्रह में से दस गए पाँच गुना पंद्रह में से ग्यारह गए चार। ठीक है जी, अब देख लो जो बाहर निकलता है उसको बाहर निकाल लो। अब हम देखो जी कैसे निकाल लेंगे, पंद्रह को लिख सकते हैं पाँच गुना तीन, छः को लिख सकते हैं तीन गुना दो, पाँच ऐसी, और चार को लिख सकते हैं हम दो गुना दो। अब जो भी दो दो के पेयर बन जाएंगे ना उसको बाहर निकाल लो। जैसे ये दो हो एक से हो गए, ये दो एक से हो गए, पाँच और पाँच ये भी एक से हो गए, इन सबको बाहर निकाल लो। यानी कि एक तो दो जो दो दो का जोड़ा उनमें से एक बाहर आएगा, यानी कि एक पाँच आ गया, एक तीन और एक दो, तो अंदर कितना बच गया हमारा दो बच गया। अब देखो इनकी सबके गुना पाँच दूनी दस, सॉरी पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, यानी कितना हो गया तीस रूट टू सेंटीमीटर स्क्वायर। ये क्या होगा हमारा आंसर। मैं आपको बिल्कुल बेसिक फॉर्मूले से ही सारे क्वेश्चन करा रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। आगे आता है नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, एक समकोण त्रिभुज की तीन भुजाओं की लंबाई क्रम से x माइनस दो, एक्स और x प्लस दो है, तो x का मान ज्ञात करें। ठीक है जी, ये क्वेश्चन है। ऑप्शन है x दस है, ये आठ है, ये जीरो है, ये चार है। तो देखो इस तरह के क्वेश्चन कैसे करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है समकोण त्रिभुज क्या होता है हमारा। समकोण त्रिभुज ये तो होता है इस तरीके से बनता है हमारा समकोण त्रिभुज, यानी कि जिसका एक कोण नाइन्टी डिग्री का होता है, यानी कि जो आधार पे लंब इस पे नाइन्टी डिग्री का कोण बनाता है, यानी कि ये ए बी और सी। समकोण त्रिभुज की सबसे लंब, सम, सबसे लंबी भुजाएं हमेशा क्या होती है, कर्ण होती है। ठीक है जी, तो अब देखो जो भुजाएं दे रखी है वो क्या x माइनस दो, एक्स और एक्स प्लस दो, तो हम इन तीनों में से सबसे बड़ी भुजा कौन सी है, एक्स माइनस दो या एक्स या एक्स प्लस दो। भाई देखो एक्स में से तो कुछ घटाया तो ये तो एक्स ही छोटी होगी और एक्स में कुछ जोड़ा तो ये सबसे बड़ी होगी, यानी कि जो करण होगा हमेशा कितना एक्स प्लस दो होगा। और उसके बाद में जो हमारा ये हो जाएगा एक्स और ये एक्स माइनस दो। ठीक है जी, तो अब यहाँ पे हम यहाँ पे फॉर्मूला लगा देंगे, करण बराबर क्या होता है हमारा, यानी ए सी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा हमारा ए बी का स्क्वायर प्लस के बी सी का स्क्वायर, यानी कि ए सी क्या है हमारा एक्स प्लस दो का square is equal to A B कितना है हमारा एक्स माइनस दो का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर। अब देखो आप जानते हो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है हमारा A square plus B square plus two A B, और ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है हमारा A square plus B square minus two A B. ठीक है दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये फॉर्मूले तो अच्छे से याद ही हो गए। अब आते हैं हमारा, अब देखो हमने मान लिया ये ए हो गया, ये हो गया हमारा बी, यानी कि ए प्लस बी यही तो बन गया इस पूरे का होल स्क्वायर। इस तरीके से ऐसे ये ए ये बी, यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन गया। तो मैं ये दोनों फॉर्मूले यहाँ पे खोल दूंगा, या इसको आप ऐसे भी सोल्व कर सकते हो। देखो अगर ऐसे फॉर्मूले याद नहीं आ रहा, एक फॉर्मूला ये भी होता A square minus B square बराबर ए माइनस बी, यानी एक बार घट रहा है और एक बार मल्टीप्लाई में जुड़ रहा है, यानी कि एक बार जोड़ दो एक बार घटा दो और दोनों की गुना करा दो। ठीक है जी, इसको हम ऐसे फॉर्मूला भी बना सकते हैं, यानी कि x plus दो का होल स्क्वायर बराबर से इधर लेके आऊँगा तो माइनस हो जाएगा x minus दो का होल स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर। अब देखो ये पूरा मान लिया हमने ए, ये पूरा मान लिया बी, यानी कि ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, यानी कि एक बार घटा दो, भाई घटाएंगे तो ये माइनस का, जो माइनस का वो प्लस का, एक बार क्या करो जोड़ दो, जब जोड़ेंगे तो ये ऐसे और बराबर एक्स स्क्वायर। अब देखो यहाँ माइनस का एक्स है, यहाँ प्लस का कट जाएगा, यहाँ पे माइनस का दो है, यहाँ पे प्लस का दो है, यहाँ पे यानी कि दो और दो चार गुना एक्स और एक्स टू एक्स बराबर क्या हो गया हमारा एक्स स्क्वायर। यहाँ पे देखो एक्स स्क्वायर का मतलब क्या है, एक्स की दो बार गुना, यानी कि एक एक्स से एक एक्स कैंसिल हो जाएगा, यानी एक्स बराबर कितना आ जाएगा आठ, और ये हमें एक्स की वैल्यू निकालनी थी, ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर। ठीक है जी दोस्तों, इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हम यहीं पे समाप्त करते हैं। आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो उन क्वेश्चन का, ठीक है, और जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं इनकी आप दो दो तीन तीन बार प्रैक्टिस करना और आगे हम कल कराएंगे। तो दोस्तों आप हमारे जो वेब स्टडी पॉइंट चैनल है इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो लाइक करें। कल मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ में। जय हिंद, thank you दोस्तों।